Welcome to my cg exam. आज हम लोग छत्तीसगढ़ के इतिहास से MCQ सॉल्व करेंगे। हम लोग चार पार्ट पढ़ चुके हैं छत्तीसगढ़ के इतिहास का। पार्ट वन से लेकर पार्ट फोर तक हम लोग पढ़ चुके हैं। उस पार्ट वन से फोर तक के जो मैं पढ़ाया हूँ उन्हीं में से मैं MCQ बना के लाया हूँ और उसको आज आपसे पूछने वाला हूँ। तो आपको आंसर पता हो तो कमेंट करिएगा और पेन और कॉपी लेके बैठिएगा। जितने क्वेश्चन सही होंगे उसको सही करिए, जो गलत होगा उसे गलत करिए और एंड में बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन गलत हुए हैं सही हुए। अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जरूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। ये मेरा इंस्टाग्राम पेज है। पहला क्वेश्चन है, शरभपुरी वंश के संस्थापक निम्न में से कौन है? ऑप्शन आपके सामने है। तो चलिए इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ। अगर आंसर पता है तो कमेंट कर दो। चलिए इसका आंसर बता देता हूँ। इसका सही आंसर है शरभराज। शरभपुरी वंश के संस्थापक हैं शरभराज। निम्न में से किससे कुरुद अभिलेख संबंधित है? कुरुद अभिलेख में बात किया था, कुरुद अभिलेख किससे संबंधित है? ये सारे क्वेश्चन मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूँ। इसका सही आंसर है नरेंद्र। जो कुरुद अभिलेख है वो नरेंद्र जो कि शरभपुरी राजा है, शरभपुरी वंश के राजा है, उनसे संबंधित है। मैंने बात किया था कुरुद अभिलेख और पीपरदुला अभिलेख नरेंद्र से संबंधित है और नरेंद्र जो थे वो शरभराज के उत्तराधिकारी भी थे। ये मैंने बात किया था आपसे। निम्न में से किस राजा ने अपनी राजधानी सिरपुर को बनाया? मतलब अपनी राजधानी चेंज करके सिरपुर को अपनी राजधानी बता बनाया। इसका सही आंसर है प्रवर राज प्रथम। प्रवर राज प्रथम ने अपनी राजधानी को सिरपुर बनाया। ठीक है, इससे पहले हमने पढ़ा था कि जो प्रसन्न मात्रा है उन्होंने एक नया नगर बसाया प्रसन्नपुर और इसको अपनी राजधानी बनाया। तो ये अभी याद रखना है आपको कि प्रवर राज प्रथम ने अपनी राजधानी सिरपुर को बनाया था। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से किस शासक ने सोने के सिक्के चलाए थे? तो इसका सही आंसर है प्रसन्न मात्र। ये मैंने आपको बताया था, प्रसन्न मात्र है जिन्होंने सोने के सिक्के चलाए थे, है ना, ये आपने पढ़ा था। आगे देखते हैं, रामायण कालीन हमने पढ़ा है, महाभारत कालीन हमने पढ़ा है वीडियो वन में, तो उससे रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चन मैं लेके आया हूँ। सीता बेंगरा की गुफा कहाँ स्थित है? ऑप्शन आपके सामने है। तो सीता बेंगरा की गुफा है वो सरगुजा जिले में स्थित है। मैंने बात किया था सीता बेंगरा, लक्ष्मण बेंगरा, ये सब मैं हमसे बात किया था। रामगढ़ की पहाड़ी, ये सब सरगुजा जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, रामायण काल में बस्तर का क्या नाम था? मतलब रामायण काल में बस्तर को क्या कहा जाता था? तो इसका सही आंसर है रामायण काल में बस्तर को दंडकारण्य कहा जाता था। ये आपको याद रखना है, मैंने बताया था आपको रामायण काल में बस्तर को दंडकारण्य और छत्तीसगढ़ जो था वो दक्षिण कौशल का हिस्सा था, मैंने पढ़ा थे।
छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीन भाषा कौन सी है? ऑप्शन आपके सामने है। तो छत्तीसगढ़ की सबसे प्राचीन भाषा कोसली है। ये कोसली है वो दक्षिण कोसल का भाषा था। जब दक्षिण कोसल रामायण काल में छत्तीसगढ़ को बोलते थे तो उस समय कोसली भाषा चलता था, तो उस टाइम का ये सबसे प्राचीन भाषा है। ये एग्जाम में आ चुका है cg psc प्री में। आगे देखते हैं, वाल्मीकि आश्रम निम्न में से किस जिले में स्थित है? इसको मैंने बताया था आपको, आंसर पता जल्दी से कमेंट करिए। तो जो वाल्मीकि आश्रम है वो है बलौदा बाजार में स्थित है। इसे हम तुरतुरिया आश्रम कहते हैं, मैंने आपको बताया था तुरतुरिया आश्रम, ये मैंने आपसे बात किया था। तो ये स्थित है बलौदा बाजार इसमें, ठीक है। महाभारत काल में छत्तीसगढ़ का क्या नाम था? महाभारत में छत्तीसगढ़ को क्या बोलते थे? ये मैंने बताया आपको। तो महाभारत में छत्तीसगढ़ को बोलते थे, कमेंट करिए, पता है तो जल्दी से कमेंट करिए। इसका सही आंसर है महाभारत काल में छत्तीसगढ़ को प्राक कोसल कहते थे, प्राक कोसल, ये बताया मैंने, ऑप्शन टू सही हो जाएगा, ठीक है, प्राक कोसल। निम्न में से ताम्रध्वज की राजधानी कौन सी थी? ये मैंने आपको बताया था महाभारत काल में। महाभारत काल में दो मैंने राजाओं के नाम बताए थे, ताम्रध्वज है ना, वो जो जो महाभारत कालीन युद्ध में छत्तीसगढ़ से भाग लिए थे, ये मैंने आपको बताया था। तो जल्दी से बताइए ताम्रध्वज की राजधानी कौन सी थी? तो राम ताम्रध्वज की जो राजधानी थी वो रतनपुर थी, है ना, ये हमने बात किया था। आगे देखते हैं, श्रृंगी ऋषि का आश्रम कहां पर स्थित है? श्रृंगी ऋषि का आश्रम, आंसर पता तो कमेंट करिए। ये वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं सारे क्वेश्चंस को, और इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के चांसेस भी है। तो श्रृंगी ऋषि का जो आश्रम है वो स्थित है धमतरी में, ये भी हमने बात किया था, ठीक है। धमतरी में सिहावा पर्वत, सिहावा पर्वत श्रृंखला में ये आश्रम है इनका, श्रृंगी ऋषि का आश्रम है, ठीक है, तो याद रखिए। शिवरीनारायण किस जिले में स्थित है? ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो शिवरीनारायण जो है वो जांजगीर चांपा जिले में स्थित है, ठीक है, याद रखिए। सब ये क्वेश्चन हैं, इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं। जितना हम पढ़े हैं उनसे किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं उससे रिलेटेड मैं एक वीडियो के माध्यम से आपको बता रहा हूँ। अगला क्वेश्चन है, सातवाहन शासक अपीलक की मुद्रा छत्तीसगढ़ में कहां से प्राप्त हुई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सातवाहन शासक अपीलक की मुद्रा छत्तीसगढ़ में बालपुर तथा मल्हार से प्राप्त हुई है, याद रखिए। इसकी मुद्रा जो है बालपुर तथा मल्हार से प्राप्त हुई है, हमने इसके बारे में बात किया है। सिरपुर किस जिले में स्थित है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सिरपुर जो है वो महासमुंद में स्थित है, ठीक है, ये याद रखना है, सिरपुर महासमुंद में। और एक और जगह है, सिरपुर का प्राचीन नाम चित्रांगदपुर था, मैंने बताया आपको, है ना, सिरपुर का प्राचीन नाम चित्रांगदपुर।
चित्रांगदपुर, ये मैंने बताया था आपको, ठीक है, ये सब हमने बात किया था। और एक और बात किए थे, सिरपुर में एक जगह और है खल्लारी, ये भी आपको याद रखना है। सिरपुर में नहीं, महासमुंद में खल्लारी, ये दो जगह याद रखिए। सिर्फ महासमुंद में दो जगह हैं, खल्लारी और सिरपुर। सिरपुर का प्राचीन नाम चित्रांगदपुर था। गुरु घासी गुरु गुरु घासीदास संग्रहालय कहाँ स्थित है? अगर ये क्वेश्चन exam में आता है तो बहुत लोग गलत करेंगे, बहुत लोग बिलासपुर लेंगे। इसका आंसर है रायपुर। गुरु घासी संग्रहालय रायपुर में है। गुरु घासीदास यूनिवर्सिटी या विश्वविद्यालय बिलासपुर में है। याद रखिएगा, गुरु घासीदास संग्रहालय कहाँ स्थित है? रायपुर में। और यूनिवर्सिटी की बात करेंगे हम लोग, यूनिवर्सिटी की बात करेंगे तो ये यूनिवर्सिटी जो है वो कहाँ स्थित है? बिलासपुर में, ठीक है। गुप्तकालीन सिक्के कहाँ से प्राप्त हुए हैं? निम्न में से किस जगह से गुप्तकालीन सिक्के प्राप्त हुए हैं? उसका सही आंसर है बाना बरद। ये मैंने बात किया है। इस तरह मैं ये क्वेश्चंस लेके आया हूँ, सबको मैं डिस्कस कर चुका हूँ। अगर आपने अभी तक वीडियो नहीं देखा तो वीडियो देखिए, उसके बाद MCQ सॉल्व किए, बहुत मजा आएगा, आपसे बनेगा और बनेगा तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। मैं एक बात आपको बता दूं, किसी भी कॉम्पिटिशन exam को देने के लिए सबसे अच्छा जरिया होता है एक बार पढ़ो और टेस्ट दो। जब तक आप टेस्ट सीरीज सॉल्व नहीं करेंगे तब तक आप exam तो क्वालिफाई करेंगे, कर ही नहीं पाएंगे, ये पॉसिबल नहीं है। मोस्ट ऑफ the student जो क्वालिफाई exam करते हैं, जो exam क्रैक करते हैं, जो exam निकालते हैं, वो टेस्ट सीरीज ही देते हैं। टेस्ट सीरीज पहले उनके पास सब्जेक्ट नॉलेज होता है, सब्जेक्ट पढ़ के वो नॉलेज इकट्ठे करते हैं, फिर टेस्ट देते हैं। टेस्ट देना बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी exam के लिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस वंश को सूरा वंश के नाम से भी जाना जाता है? मैंने बताया आपको ये सूरा वंश, ये मैं पढ़ाया हूँ, जल्दी से आंसर कमेंट करो। सारे क्वेश्चन मैं आपसे डिस्कस किया हूँ चार पार्ट, चार वीडियोस में। इसका सही आंसर है राज्य अर्सी तुल्य कुल्य वंश। राज्य अर्सी तुल्य कुल्य वंश में ये इनको सूरा वंश कहा जाता है, ठीक है। सूरा जो था वो उनके प्रथम राजा का नाम था, तो प्रथम राजा के नाम पर ही इस वंश को क्या कहा जाता है? सूरा वंश के नाम से भी पुकारा जाता है। इनकी राजधानी आरंग थी, हमने पढ़ा है, क्योंकि जो अंतिम शासक थे जिनका नाम था भीमसेन, भीमसेन सेकंड, इनके आरंग ताम्रपत्र, आरंग ताम्रपत्र से हमको जानकारी प्राप्त होता है इस वंश के सभी राजाओं के बारे में। और उसके प्रथम जो राजा थे, संस्थापक जिनको बोला जाता है, वो सूरा है। उनके नाम पे ही इस वंश राज्य अर्सी तुल्य कुल्य वंश को सूरा वंश कहते हैं। और ये छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीन वंश है। ये भी exam में एक बार बना हुआ है कि छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीन वंश कौन सा है, तो इसको भी आपको याद रखना है, छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीन वंश है ये।
तो आज हमने कुछ MCQ को देखा छत्तीसगढ़ का इतिहास से। ये MCQ को आपको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है और भी मैं MCQ लाने की कोशिश करूंगा। ये मेरा इंस्टाग्राम पेज है, इसे जरूर फॉलो कर दो। जो भी आपको डाउट है, क्वेश्चन है, कभी भी आप पूछ सकते हैं इसके माध्यम से। और ये मेरा टेलीग्राम पेज है, इसमें मैं कुछ कुछ अपलोड करते रहता हूँ, ये भी आप देख सकते हैं। और इसके बाद हम लोग कंप्यूटर भी देखेंगे और छत्तीसगढ़ से कलचुरी पढ़ना है अपने को, इसके बाद कलचुरी पढ़ेंगे। Thank you.